Neha kakkar की शादी के बाद पर हिमांश कोहली का आया रिएक्शन। आइए जानते हैं इस वीडियो में कि आखिर कैसे रिएक्ट कर रहे हैं हिमांश कोहली Neha kakkar की शादी को लेकर। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आपका bollywoodheadlines पर। आपको पता है कि Neha kakkar की शादी अब जल्द ही रोहनप्रीत के साथ होने वाली है। यानी कि आपको बता दें कि 24 अक्टूबर का डेट ऐसे फिक्स कर दिया गया है जिस दिन Neha kakkar की शादी होने वाली है, वो भी रोहनप्रीत से। लेकिन इस बात का कंफर्मेशन फिलहाल Neha kakkar की तरफ से अभी नहीं मिला है। लेकिन ये अफवाहें बिल्कुल आग की तरह फैल गई है। हर कोई यही बात कर रहा है कि Neha kakkar की जल्द ही शादी होने वाली है। तो इस तरीके से अब आपको बता दें कि उनके एक्स बॉयफ्रेंड यानी कि हिमांश कोहली का एक रिएक्शन आया है सामने Neha kakkar की शादी को लेकर। हिमांश कोहली का कहना है कि उनके हर एक पोस्ट को मुझसे शेयर किया जाता है या मुझमें से रिलेट किया जाता है। यानी Neha kakkar जब भी कुछ भी करती हैं तो उनके हर एक चीज़ों को, हर एक काम को मुझसे रिएक्ट किया जाता है, मुझसे रिलेट किया जाता है। लेकिन ये बिल्कुल गलत है और Neha अब मिल-, मुझसे बिल्कुल अलग हो चुकी हैं। और आपको बता दें कि साथ ही साथ हिमांश कोहली का कहना है कि लाइफ में ब्रेकअप और पैचअप का जो सीन है ये एक लाइफ का हिस्सा है। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि Neha kakkar का कुछ भी एक्शन लेना कहीं ना कहीं हिमांश कोहली को रिएक्ट करेगा। तो इस तरीके से हिमांश कोहली ने साफ कह दिया है कि ऐसी खबरें आती जाती रहती है, लेकिन Neha kakkar की बातों को लेकर उन्हें को रिलेट ना किया जाए। और इस तरीके से हिमांश कोहली बिल्कुल सेटिस्फाइड है, उन्हें कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा Neha kakkar की शादी को भी लेकर। लेकिन आपको क्या लगता है कि क्या Neha kakkar रोहनप्रीत से शादी करने वाली है, वो भी इतनी जल्दी? 24 अक्टूबर का डेट भी फिक्स हो चुका है। आपको क्या लगता है, क्या Neha kakkar शादी करेंगी रोहनप्रीत से, और क्या हिमांश कोहली सच में उनका दिल नहीं टूटा? तो इस तरीके से आप भी ज़रूर बताएं अपने रिएक्शन हमारे कमेंट सेक्शन में। और तमाम बॉलीवुड खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।